Hello friends, welcome to my TET classes. Friends, आज हम पढ़ेंगे मैथ और मैथ में हम पढ़ने वाले हैं परिमिति या फिर परिमाप और विकर्ण। इन दो चीजों को हम देखेंगे और किन किन चीजों में देखेंगे तो हम देखेंगे त्रिभुज में, आयत में, वर्ग में और चतुर्भुज में। तो आइए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहले त्रिभुज में। त्रिभुज में अगर आपको परिमाप ज्ञात करना है तो आप तीनों भुजाओं का योग कर देंगे तो आपका परिमाप निकल जाएगा। लेकिन बात अब ये आती है कि त्रिभुज जो भुजाओं के आधार पर त्रिभुज भी तीन तरह के होते हैं, तो ऐसी कंडीशन में कैसे होगा? हालांकि आपको तीनों भुजाओं का योग ही करना है, लेकिन थोड़ा सा अंतर आएगा। क्या अंतर आएगा तो देख लिए। पहले हमारा है समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज, देखिए समबाहु त्रिभुज में क्या आता है, इसकी तीनों भुजाएं जो होती हैं वो बराबर होती है। ऐसी कंडीशन में आपसे एक भुजा की नाप देकर तो हो सकता है इसका परिमाप पूछे। मान लीजिए कि यहाँ पे तीन है तो तीनों भुजाओं का योग ही आपका परिमाप हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका आंसर नौ आ जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं अगर ये तीन है तो ये भी तीन होगा और ये भी तीन होगा। ऐसी कंडीशन में जो परिमाप निकल कर आएगा वो नौ आ जाएगा। फिर हमारा दूसरा है समद्विबाहु, समद्विबाहु त्रिभुज। इस त्रिभुज में देखिए, इस त्रिभुज की जो दो भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं और तीसरी भुजा अलग होती है। तो ये भुजा मान लीजिए ये भुजा बराबर है, तो ऐसी कंडीशन में आपको दो भुजाओं का नाप दिया जाएगा, एक तो ये नाप दिया जाएगा और एक ये नाप दिया जाएगा। और ये देखा है <clears throat> यहाँ पे एक सिंबल बना होगा ताकि आप पहचान कर सके कि जो तीसरी भुजा वो किसके बराबर है, इस भुजा के बराबर है या इस भुजा के बराबर। तो ऐसी कंडीशन में आपको जिस तरह से यहाँ पे निशान मैं लगा रही हूँ उस तरह से निशान लगा लगाया मिलेगा और आपको ये बताना होगा इसका परिमाप क्या होगा। तो देखिए ये भुजा बराबर ये होगा, तो दो दो हो गए चार और तीन हो गए सात, यानी कि इसकी सात सेंटीमीटर एक भुजा परिमाप निकल कर आ गया। अगला है विषमबाहु, विषमबाहु त्रिभुज। अब इस त्रिभुज में तीनों भुजाएं अलग अलग होंगी। ऐसी कंडीशन में आपको तीनों भुजाओं की नाप दी हो ही होगी, उसके उपरांत ही आपको ये सवाल, मान लीजिए पांच है, ये चार है, ये दो है, तो पांच चार नौ दो ग्यारह, ग्यारह सेंटीमीटर इसका परिमाप आ गया। ये हो गया आपके त्रिभुज। अब देखिए आयत, आयत क्या है? आयत का परिमाप हम जानते हैं। आयत पहले देख लीजिए क्या है। आयत इस तरह का एक चित्र है जिसमें आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, यानी कि ये भुजा अगर दो सेंटीमीटर की तो ये भी भुजा दो सेंटीमीटर की ही होगी, और ये भुजा एक सेंटीमीटर की तो ये भुजा एक सेंटीमीटर की ही होगी। ऐसी कंडीशन में अगर इसका परिमाप पूछा जाता है तो दो गुणित करेंगे लंबाई प्लस चौड़ाई, यानी कि एक लंबाई एक चौड़ाई को जोड़कर उसमें दो का गुणा कर देंगे तो हमारा परिमाप निकल जाएगा। फिर अगर इसके विकर्ण को बात कही जाए, यानी विकर्ण इसको कहते हैं, एक कोण से दूसरे कोण को मिलाना विकर्ण कहलाता है। और इस आयत में अगर विकर्ण आपसे पूछे तो आप क्या करें, करणी में लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर करेंगे तो आपका विकर्ण निकल कर आ जाएगा। अब देखिए वर्ग, ये सूत्र आपको याद करने होंगे क्योंकि बिना सूत्रों के कुछ सवाल ऐसे हैं जो आप नहीं लगा पाएंगे, तो इस कंडीशन में ये सूत्र आप याद जरूर कर लीजिएगा। फिर है वर्ग। वर्ग क्या है, जिसकी चारों भुजाएं बराबर हो वो वर्ग कहलाता है।
अब इसका परिमाप देखिए, अब चारों भुजाएँ बराबर है तो एक भुजा का नाप देकर आपसे उसका परिमाप पूछ दे तो आप जान सकते हैं कि अगर एक भुजा चार सेंटीमीटर की तो बाकी भुजाएँ भी उसी नाप की होंगी। तो इसी चार में, चार मान लीजिए हम आठ ले लेते हैं, यहाँ पे आठ सेंटीमीटर है तो आठ में आप क्या करेंगे, चार का गुणा कर देंगे तो आपको परिमाप मिल जाएगा। फिर पूछा है विकर्ण, अगर इसका विकर्ण यानी कि इस कोने से इस कोनों के मिलाने पर इस भुजा को पूछे, विकर्ण को पूछे तो आप क्या करेंगे, भुजा करड़ी में दो कर देंगे, आपको विकर्ण मिल जाएगा। आगे देखिए चतुर्भुज। चतुर्भुज में होता है जिसमें चार भुजाएँ हैं। अब चतुर्भुज में आपका आयत भी आ गया, वर्ग भी आ गया, तब यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है कि ये कैसे होगा। देखिए चतुर्भुज के लिए यहाँ पे तीन चतुर्भुज हैं, हम पहले उनको देख लेते हैं। दिया है सम चतुर्भुज। सम चतुर्भुज देखिए परिमाप कैसे निकालेंगे। सम चतुर्भुज होता है जिसकी चारों भुजाएँ बराबर हो। अब कहेंगे कि यह वर्ग भी तो हो सकता है, लेकिन वर्ग नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जैसे चतुर्भुज ये वर्ग है आपका, ये वर्ग है जिसमें ये हिस्सा हम सदैव नब्बे का होता है, ये वर्ग की खासियत। लेकिन चतुर्भुज का कंडीशन ये होता है, ये कुछ बर्फी कटिंग के हो जाएगा, कुछ इस तरह के। इसकी चारों भुजाएँ बराबर तो होंगी, लेकिन इसके ये कोण नब्बे नहीं होंगे। ये चतुर्भुज की खासियत है। तो यहाँ पे चतुर्भुज चारों भुजाएँ बराबर है, तो ऐसी कंडीशन में इसका परिमाप निकालना है तो चार गुणते भुजा कर देंगे, हमें परिमाप मिल जाएगा। फिर पूछा है कि इसी चतुर्भुज की अगर हमें भुजा निकालनी हो तो क्या करेंगे, तो भुजा निकालने के लिए कंडीशन है कि आपको विकर्ण जरूर दिया गया होगा। तो विकर्ण के आधार पे तो यहाँ क्या है जाए, विकर्ण जो पहला विकर्ण के बटे में दो का स्क्वायर कर देंगे प्लस दूसरे विकर्ण के बटे में दो करके इसका स्क्वायर कर देंगे तो हमें सम चतुर्भुज का भुजा ज्ञात हो जाएगी। ये भुजा के लिए है। आगे देखिए समानांतर चतुर्भुज। देखिए प्रश्न तो यहाँ से और भी बनते हैं, लेकिन बात यह है कि हमारे टीटी के एग्जाम में जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएँगे हम ऐसी चीजों को पढ़ेंगे, इससे ज्यादा हमारा पढ़ने के लिए कोई फायदा नहीं है, क्योंकि वो चीज जब हमारे एग्जाम से आना ही नहीं है तो हम उसे क्यों पढ़ें। आगे है <clears throat> समांतर चतुर्भुज। समांतर चतुर्भुज में अगर परिमाप ज्ञात करना हो तो क्या करेंगे, दो प्लस लंबाई, दो गुणित लंबाई प्लस चौड़ाई। अब समांतर चतुर्भुज क्या है, समांतर चतुर्भुज आप देखिए जैसे आयत है, आयत में क्या होता है, आमने सामने की भुजा बराबर होती है, और समांतर चतुर्भुज में भी आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती है, लेकिन कंडीशन यही है जिस तरह से यहाँ पे बर्फी नुमा दे दिया गया है, यहाँ पर भी आपको बर्फी नुमा ही आकृति कुछ देगा और पूछेगा कि समांतर चतुर्भुज का परिमाप क्या है। तो ये देखिए समांतर चतुर्भुज जिसमें आमने सामने की भुजाएँ तो बराबर हैं, लेकिन यहाँ पे जिस तरह आयत में आपका यहाँ पे नब्बे अंश का कोण बनता है, यहाँ पे नब्बे अंश का कोण नहीं बनेगा, वरन कोई भी अन्य कोण बन सकता है। तो ये हो गया। अब यहाँ पे क्या करेंगे आप, परिमाप निकालना है तो लंबाई और एक चौड़ाई को जोड़कर दो का गुणा कर देंगे तो आपका परिमाप निकल कर आ जाएगा। फिर क्षेत्रफल पूछा है तो लंबाई गुणित ऊंचाई, यानी कि एक लंबाई है एक ऊंचाई को हम गुणा कर देंगे तो हमारा क्षेत्रफल निकल जाएगा। फिर आगे है समलंब चतुर्भुज। समलंब चतुर्भुज क्या है, देखिए इस तरह के चतुर्भुज ये होते हैं।
ये इस तरह का चतुर्भुज है, ये चतुर्भुज ये होता है आपका, और यहाँ पे ये लंब दे दिया गया है, तो ये हो गया है समलंब चतुर्भुज। और ऐसे चतुर्भुज का परिमाप निकालने के लिए आपको चारों भुजाओं का योग करना होगा, अन्यथा नौ नहीं निकलेगा। तो देखिए यहाँ से जो प्रश्न उठेंगे इस यहाँ से, तो हम उन प्रश्नों को एक बार सॉल्व कर लेते हैं, हमारे लिए ज्यादा इजी हो जाएगा ये समझना। फॉर्मूले को आप जरूर देखिए, क्योंकि सवाल बिना फॉर्मूले के आप नहीं लगा पाएंगे। देखिए पहला हमने सवाल लिया है, एकदम इजी सवाल है क्योंकि समझना भी जरूरी है, तो पहले सवालों को इजी तरीके से लेना ही ज्यादा अच्छा होगा। हमने लिया है किसी आयत का क्षेत्रफल एक सौ पंचानवे सेंटीमीटर स्क्वायर है, यदि आयत की लंबाई 15 सेंटीमीटर है तो आयत का परिमाप ज्ञात कीजिए। <clears throat> देखिए आयत का परिमाप आपसे पूछा गया और परिमाप का जो सूत्र है लंबाई प्लस चौड़ाई में दो का गुणा कर देंगे तो हमें परिमाप मिल जाएगा। तो अब यहाँ पे पूछा तो गया आपसे परिमाप, लेकिन एक ही भुजा दी गई है जो लंबाई है, चौड़ाई दी ही नहीं गई, तो ऐसी कंडीशन में हम परिमाप नहीं निकाल पाएंगे। अब देखिए क्या करेंगे, अब हमको परिमाप निकालने के लिए चौड़ाई भी चाहिए क्योंकि यहाँ पे सिर्फ लंबाई है, तो यहाँ पे आपको क्षेत्रफल दिया गया। क्षेत्रफल का सूत्र क्या है, क्षेत्रफल का आपका सूत्र देखिए है क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणित चौड़ाई, ये आपका क्षेत्रफल है। क्षेत्रफल देखिए आपको दिया है, जब यहाँ पे तीन राशियां देखिए, एक क्षेत्रफल है, एक लंबाई है, एक चौड़ाई है। अगर तीन राशियों में से अगर आपको प्रश्न में दो राशियां दे जाती हैं तो आप तीसरी राशि को निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आपको देखिए दो राशियां दी गई है, एक तो क्षेत्रफल दिया गया है और दूसरा लंबाई दी गई है, चौड़ाई आपको ज्ञात करनी है। चौड़ाई ज्ञात होने के उपरांत आप परिमिति को निकाल लेंगे। तो देखिए क्या करेंगे हम यहाँ पे, क्षेत्रफल बराबर होता है, क्षेत्रफल यहाँ पे दिया गया है तो एक सौ पंचानवे अंकों को रख देंगे इसी सूत्र पर, बटे में क्या करेंगे, लंबाई हमारी पंद्रह सेंटीमीटर है गुणित चौड़ाई। चौड़ाई को यहाँ पे आप आ, कोई भी अंक मान सकते हैं, A B C D alphabet का कोई भी अक्षर मान लीजिए, लेकिन हम यहाँ पे चौड़ाई के रूप में चल रहे हैं तो इसे हम चौड़ाई ही लेकर चलते हैं। अब देखिए हमारा ये बन गया। तो ऐसी कंडीशन में आप क्या करेंगे, अब हम पक्षांतर करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका चौड़ाई बराबर आ जाएगा, चौड़ाई के साथ पंद्रह है तो यहाँ पे आपका एक सौ पंचानवे, एक सौ पंचानवे बटे में पंद्रह आ जाएगा, और जब हम इसे काटेंगे तो आएगा हमारा तेरह। ये हमको मिल गई चौड़ाई, ये चौड़ाई है। अब देखा पूछा है आपसे परिमिति, परिमिति का क्या सूत्र है, आयत है तो दो गुणित लंबाई प्लस चौड़ाई, यही है। तो दो गुणित आप क्या करेंगे, लंबाई आपकी चौड़ाई कितनी मिल गई है, लंबाई हमारी पंद्रह है और चौड़ाई हमारी तेरह है, इन दोनों को जोड़ देंगे तो दो गुणित आ जाएगा, जोड़ देंगे तो आ जाएगा अट्ठाईस। अट्ठाईस, अब देखिए अट्ठाईस दूना छप्पन सेंटीमीटर आपका आ गया परिमाप, ये परिमाप निकल गया। लेकिन हमने कहा था कि आयत है, आमने सामने की भुजा बराबर है, तो ऐसी कंडीशन में आप देखते हैं लंबाई है तो दूसरी लंबाई भी हमारी पंद्रह प्लस पंद्रह, पंद्रह गुणित दो कर देंगे तो आ जाएगा तीस, और एक निकल कर आई है तेरह, इसमें आमने सामने की भुजा बराबर होगा तेरह दूना छब्बीस को जोड़ देंगे तो आ जाएगा हमारा छप्पन। देखिए यहाँ पर भी छप्पन आया और फॉर्मूला लिखने पर भी छप्पन ही आएगा। तो ये हो गया आपका एक सवाल। अब देखिए दूसरा सवाल हम देखते हैं। दूसरे सवाल में क्या है, देखिए दूसरा सवाल दिया गया है कि एक आयत की लंबाई 20 सेंटीमीटर है और चौड़ाई 15 सेंटीमीटर है तो आयत के विकर्ण की नाप ज्ञात कीजिए। विकर्ण का फॉर्मूला हमने आपको बताया तो विकर्ण ज्ञात करना हो तो क्या करेंगे? देखिए विकर्ण बराबर क्या था? करनी में आपका आ जाता है लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, ये आपका फॉर्मूला है। लंबाई देखिए हमें कितनी दी गई है, लंबाई दी गई है 20, करनी में ही चलेगा ये, इसका स्क्वायर प्लस चौड़ाई क्या है पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर कर देंगे। अब इसे हम इसको स्क्वायर करेंगे तो देखिए कितना आता है, ये अभी जो आएगा वो आपका करनी में है, तो बीस बीस हम आपका होता है चार सौ और प्लस पंद्रह पंद्रह हम होता है दो सौ पच्चीस, ये आपका हो गया स्क्वायर के अंदर का। ये देखिए आपका करनी में है। अब आगे हम चलते हैं, इनको जोड़ देंगे तो हमारा करनी में ही आ जाएगा छह सौ पच्चीस, जोड़ेंगे तो 625 आ गया। 625 को अब हम तोड़ देंगे यहाँ पे तो, तो 25 गुणित 25 बराबर होता है आपका 625। तो अब करनी से बाहर निकल के आ गया ये 25 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे देखिए विकर्ण आपका निकल कर आ चुका है 25 सेंटीमीटर, ये हो गया हमारा विकर्ण। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पे हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न हमने लिया है कि एक आयताकार मैदान की भुजा 12 मीटर है तथा इसके विकर्ण की लंबाई 15 मीटर है, मैदान का क्षेत्रफल होगा। यहाँ पे क्षेत्रफल आपसे पूछा गया है और आपको दिया क्या है, एक भुजा दी गई है और विकर्ण दिया गया है। पहले देखिए पूछा क्या है, आयत है आपका, ये ध्यान दीजिएगा आयत है और उसकी भुजा 12 मीटर तथा इसके विकर्ण की लंबाई 15 मीटर है, तो आपको मैदान का क्षेत्रफल बताना होगा। आपको विकर्ण दिया है और क्षेत्रफल निकालने के लिए पहले आपको लंबाई और चौड़ाई दोनों चाहिए। तो यहाँ पे सिर्फ आपको एक भुजा दी गई है, एक भुजा आप लंबाई मान लीजिए या चौड़ाई मान लीजिए, और आपको यहाँ पे दी गई है एक की विकर्ण की लंबाई दी गई है। तो आप गौर कीजिएगा कि अब आपको क्या निकालना है। अब देखिए भुजा निकालना है आपको, पहले एक भुजा ज्ञात करनी। तो ऐसी कंडीशन में आप करें विकर्ण का सूत्र लेंगे, क्योंकि आपको विकर्ण दिया गया है। तो विकर्ण का जो सूत्र है वो है विकर्ण का सूत्र, विकर्ण बराबर क्या है आपका करणी में लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर। एक भुजा दिया गया है तो आप लंबाई मान ली या फिर चौड़ाई दोनों बराबर है। तो अब करनी में देखिए आपका क्या जाएगा, करनी में आपका बारह का स्क्वायर चला जाएगा और प्लस चौड़ाई का, या फिर एक भुजा मान लीजिए, यहाँ पे ए मान लेते हैं हम इसे, ठीक है ए। अब देखिए क्या करेंगे, पक्षांतर करेंगे। हमें क्या मिला है पंद्रह हमारी विकर्ण की लंबाई है तो हम यहाँ पे पंद्रह रखेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे देखिए, अब हम इसका यहीं पे पक्षांतर कर देंगे। तो देखिए कैसे बनता है कि ए का स्क्वायर चला जाएगा, ये हमने जो भुजा माना है बराबर आपका आ जाएगा, करनी में ही रहेंगे, ये ध्यान दीजिएगा। बारह का स्क्वायर, अब ये संख्या देखिए इधर प्लस में है, लेकिन जब इधर आएगी तो ये माइनस में हो जाएगी और करनी के अंदर जाने की वजह से ये भी स्क्वायर में हो जाएगी, ठीक। अब देखिए ए स्क्वायर, अब हम क्या करेंगे, ए स्क्वायर बराबर क्या आ रहा है बारह बारह हम एक सौ चौवालीस और माइनस में पंद्रह पंद्रह हम दो सौ पच्चीस।
ये आपका निकल कर आ गया। अब इसे देखिए करनी से फिर हमको बाहर निकालना है। करनी से बाहर ये स्क्वायर है, जब इसे इसको माइनस करेंगे तो हमारा आएगा ए स्क्वायर बराबर करनी में इक्यासी, और इक्यासी किसका वर्ग है, नौ गुणित नौ का। तो यानी कि ए बराबर ये स्क्वायर तोड़ दिया तो हमने क्या आया हमारा नौ सेंटीमीटर, यानी कि एक भुजा हमको बारह सेंटीमीटर पता, मीटर पता थी और दूसरी हमारी ये मीटर में है, तो आगे हमारा नौ मीटर। अब देखिए हमको क्षेत्रफल निकालना है, तो क्षेत्रफल के लिए, के लिए क्या करते हैं, लंबाई गुणित चौड़ाई कर देते हैं हम। तो क्या है, लंबाई हमारी एक है बारह मीटर, दूसरी है नौ मीटर, बारह नवा एक सौ आठ मीटर स्क्वायर, ये आपका आ गया क्षेत्रफल। ठीक है फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं हम, इसी पर है। देखिए हमने एक क्वेश्चन और लिया है, यहाँ पे है प्रश्न है, एक समचतुर्भुज के विकर्णों की लंबाई क्रमशः 16 तथा 12 सेंटीमीटर था, परिमाप बताइए। ये आपका 2018 के जो रिटन एग्जाम हुआ था यूपी का, उसमें ये एग्जाम में आया था। और एक बात और इस प्रश्न से बता दूं, अगर इस तरह का प्रश्न आता है तो लगभग आपके अंक भी यही रहेंगे, क्योंकि यही अंक इस बार आया था। हो सकता है अगर इसी टेट में भी आ जाए तो अंक भी लगभग आपके यही रहेंगे, दूसरे अंक नहीं होने वाले। देखिए समचतुर्भुज का विकर्ण है, विकर्ण की जो लंबाई है हमने कहा था समचतुर्भुज जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं, वो वाला पूछा है। तो इसके विकर्ण जो है ये है, इसकी लंबाई आपको दे रखी है सोलह और बारह सेंटीमीटर। आपको क्या निकालना है, आपको परिमाप निकालना है। तो परिमाप के लिए आपको भुजा चाहिए, तो भुजा के लिए आप क्या करेंगे, भुजा का जो सूत्र था वो था कि भुजा बराबर आपका करनी में क्या रहेगा, विकर्ण है तो डी वन, एक विकर्ण के लिए डी वन अपान में टू और इसका स्क्वायर कर देंगे, फिर प्लस डी टू और अपान में टू इसका स्क्वायर कर देंगे। ये हमारा फॉर्मूला है। देखिए ये फॉर्मूले याद होने चाहिए प्रश्नों को हल करने के लिए, अगर फॉर्मूले याद नहीं है तो प्रश्न इजी होते हुए भी आप नहीं कर पाएंगे। ये आ गया हमारा। अब देखिए क्या करेंगे, भुजा हमको ज्ञात करनी है तो भुजा बराबर अब क्या आ गया, डी वन क्या है हमारा सोलह बटे में दो कर देंगे और इसका स्क्वायर कर देंगे, प्लस डी टू क्या है हमारा बारह है, बारह बटे में दो कर देंगे और इसका स्क्वायर कर देंगे। अब देखिए हम कोशिश करेंगे कि इसको यहीं पर काट के छोटा कर दे, तो यहाँ पे इसको काटेंगे तो दो अट्ठे आ गया, यहाँ से काटेंगे दो छक्के आ गया, यानी कि आपकी भुजा बराबर क्या निकल कर आई, करनी में आठ का स्क्वायर प्लस छह का स्क्वायर, क्योंकि ये दो खत्म हो गया, यहाँ पे छह बचा और यहाँ पे आठ बचा, ये हो गया। तो देखिए भुजा बराबर क्या करेंगे, करनी में आपका क्या आ रहा है अट्ठा चौसठ प्लस छह के छत्तीस, इसको हम जोड़ देंगे तो हमारा आ जाएगा चौसठ और छत्तीस को जोड़ेंगे तो आ जाएगा आपका करनी में सौ। अब सौ को हम तोड़ेंगे तो दस गुणित दस आ गया, यानी कि भुजा बराबर आपका क्या आया, ये भी भुजा है आपकी, तो भुजा बराबर आपका आ गया दस, और दस क्या है मीटर है या सेंटीमीटर, तो ये आपका सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे आ गया आपका दस सेंटीमीटर। पूछा क्या है आपसे, परिमाप पूछा है। ध्यान दीजिएगा परिमाप किसका है, समचतुर्भुज का। हमको एक भुजा मिल चुकी है दस सेंटीमीटर और समचतुर होने की वजह से हमको ये पता है कि समचतुर्भुज की चारों भुजाएं बराबर होती है, तो ऐसी कंडीशन में इसकी जो और भुजाएं भी हुई वो भी आपकी दस सेंटीमीटर हुई, तो दस गुणित चार कर देंगे तो आ जाएगा चालीस, और चालीस सेंटीमीटर क्या आ गया, ये आपका परिमाप आ गया।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी और एक बार मुझसे कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको कैसे लगे और ये प्रश्न कैसे लगे, और इसी के बेस पे हमारी अब अगली तैयारी भी होती रहेगी। दो तीन पोर्शन और छूटे हुए हैं पेज टॉपिक्स हमारे, उन्हें भी हम बहुत जल्दी कवर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।